दोस्तों, Taj Hotal का नाम सुनते ही जो सबसे पहली बात दिमाग में आती है वो है बेजोड़ लग्जरी, शानदार वास्तुकला और भारत की शान। लेकिन क्या आपको पता है कि Taj Hotal सिर्फ एक होटल नहीं, बल्कि इसमें छुपी हैं ढेर सारी अनसुनी कहानियां और रोचक किस्से। आज की इस वीडियो में हम आपको Taj Hotal की कुछ ऐसी दिलचस्प बातें बताएंगे जिन्हें जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Taj Hotal की कहानी शुरू होती है जमशेदजी टाटा से। कहा जाता है कि 1890 के दशक में जमशेदजी टाटा ने मुंबई के एक मशहूर होटल में घुसने की कोशिश की, लेकिन उन्हें अंदर जाने से रोक दिया गया। कारण? क्योंकि वो भारतीय थे। इस अपमान से दुखी होकर जमशेदजी ने ठान लिया कि वो एक ऐसा होटल बनाएंगे जो सिर्फ भारतीयों के लिए नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल होगा। और इसी जुनून ने जन्म दिया Taj Hotal को। सोचिए दोस्तों, एक ऐसे वक्त में जब भारतीयों को होटल में घुसने नहीं दिया जाता था, तब Taj Hotal बना, जिसने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया। अब दोस्तों, जब हम Taj Hotal की बात कर रहे हैं तो इसके सबसे आलीशान और महंगे स्वीट की चर्चा करना तो बनता है। हम बात कर रहे हैं टाटा स्वीट की। सुनने में शायद ये आपको एक नाम लगे, लेकिन यकीन मानिए, इस स्वीट का किराया सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। यहाँ ठहरने के लिए आपको पूरे 10 लाख रुपए प्रति रात देने होंगे। जी हाँ, 10 लाख, और ये सिर्फ एक रात के लिए। तो सोचिए, एक हफ्ते ठहरने पर आपकी पूरी शादी की लागत निकल आएगी। लेकिन इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, ये सुनकर आपको लगेगा कि हर एक पैसा वसूल है। अब जब Taj Hotal की बात हो रही है तो इसके बेहतरीन खाने को कैसे भूल सकते हैं। ताज के रेस्टोरेंट्स में खाना खाना एक रॉयल एक्सपीरियंस से कम नहीं है। दोस्तों, यहाँ की सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर आपको वर्ल्ड क्लास शेफ्स द्वारा बनाया गया खाना मिलेगा, वो भी उस लेवल का जो शायद आपने किसी दूसरी जगह पर नहीं चखा होगा। शामियाना रेस्टोरेंट में एक साधारण आलू पराठा भी आपकी जेब को करीब 700 रुपए का झटका दे देगा। और अगर आप वहाँ किसी खास डिश का लुत्फ उठाने का प्लान कर रहे हैं तो कम से कम 10,000 रुपए का बिल तैयार रखिए। दोस्तों, एक और दिलचस्प बात, आपने कभी गौर किया होगा कि Taj Hotal में काम करने वाली रिसेप्शनिस्ट्स इतनी खूबसूरत क्यों होती हैं?
इसका राज है Taj Hotal का स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम। जी हाँ, यहाँ सिर्फ सुंदरता ही नहीं बल्कि हर कर्मचारी को खास ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो मेहमानों का स्वागत करते समय पूरी तरह प्रोफेशनल और दिलकश अंदाज में पेश आ सकें। इसलिए जब भी आप Taj Hotal में कदम रखते हैं तो आपको ऐसा लगता है जैसे आप किसी फिल्मी सेट पर हों। अब दोस्तों, Taj Hotal की बात हो और हम छब्बीस बटा ग्यारह की वो दिल दहला देने वाली घटना न याद करें तो ये कहानी अधूरी रह जाएगी। उस दिन Taj Hotal पर हुए आतंकी हमले ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था, लेकिन Taj Hotal के कर्मचारियों ने उस दिन जो साहस और हिम्मत दिखाई वो वाकई काबिले तारीफ है। होटल के कई कर्मचारियों ने अपनी जान की परवाह न करते हुए मेहमानों को सुरक्षित बाहर निकाला। इस घटना के बाद Taj Hotal सिर्फ एक होटल नहीं रहा, बल्कि वीरता और साहस का प्रतीक बन गया। आज भी यहाँ के वेटर्स और कर्मचारियों को उस दिन की बहादुरी के लिए याद किया जाता है। दोस्तों, Taj Hotal की सालाना कमाई सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। Taj Hotal की सालाना कमाई करीब सात हजार चार सौ सत्तर रुपए करोड़ है। जी हाँ, इतने पैसे की इससे आप अपने लिए छोटे-मोटे देश खरीद सकते हैं। यह होटल न सिर्फ अपनी कमाई में सबसे आगे है, बल्कि यहाँ आने वाले मेहमानों की शानो शौकत भी इसे सबसे अलग बनाती है। दोस्तों, अगर आप कभी Taj Hotal की छत पर जाएं, तो आपको एक ऐसा नज़ारा दिखेगा जो शायद आपको किसी और जगह नहीं मिलेगा। वहां से समुद्र का वो अनोखा दृश्य और मुंबई का विहंगम दृश्य आपकी सांसें थाम देगा। इस अनुभव को शब्दों में बयां करना मुश्किल है, लेकिन यह महसूस करने के बाद आपको Taj Hotal की शान का अंदाजा हो जाएगा। अब दोस्तों, एक और मज़ेदार बात, Taj Hotal में जो दरबान होते हैं, जो बड़े ही सम्मान के साथ आपका स्वागत करते हैं, उनकी सैलरी भी कम नहीं होती। उनकी सैलरी पचास हजार से एक लाख रुपए तक हो सकती है। और दोस्तों, इनकी असली कमाई तो टिप्स से होती है। कई बार बड़े-बड़े मेहमान इन्हें हजारों की टिप्स दे देते हैं, इसलिए इनकी कमाई कभी-कभी लाखों में भी पहुंच जाती है। तो दोस्तों, ये थी Taj Hotal से जुड़ी कुछ ऐसी दिलचस्प और रोमांचक बातें जिन्हें सुनकर आप भी इस होटल के दीवाने हो गए होंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। अगले वीडियो में मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार और रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।